ओम शिरी हनुमतेने में, शिरी हनुमान अस्टला जी, मैं पंडित दीपक भारत द्वाज, प्रिया मित्रों, नमस्कार, आज आपको जानकारी देंगे देव गुरु ब्रिस्पती राशी परिवर्तन के बारे में काफी समय से देव गुरु ब्रिस्पती नीच राजभंग योग में चल रहे थे, मकर राशी में जहां जशनी ने शाष्योग बनाया हुआ था, महीं पर देव गुरु ब्रिस्पती भी अपने नीच राशी में चल रहे थे, यानि नीच राजभंग योग में जशनी के साथ, अब वे नीच राजभंगी और योग से बाहर होने जा रहे हैं और यह जो परिवर्तन है 6 अपरेल 2021 को रात को 0023 मिनट पर होगा यानि देव गुरु ब्रिस्पति मकर राशी से कुम राशी में प्रिवेश करेंगे तो इनके राशी परिवर्तन का आपकी राशियों के उपर क्या शुबाशू प्रभाव पड़ेगा इसके आपको आज जानकारी देंगे आज दो राशियों के बारे में और जानकारी देंगे आज की हमारी राशियां होंगी धनू और मकर तो जानेंगे धनू मकर राशी वाले जातकों के उपर शनी का जो राशी परिवर्त है इनके क्या सुभाशू प्रभाव पड़ेंगे पहले थोड़ा गुरू के बारे में जान लिए गुरू भौतिक और अध्यात्मिक सुखों की प्राप्ति कराता है यानि बातिक सुख और अध्यात्मिक शुख, बातिक सुखों मैं सुख संसाजन, लगजरी लाइफ, गुमी मकान, वहन प्राप्रटी, संतान गर का सुख, आत्मा की शान्ती, मन की शान्ती, और धर्म गुरू, अध्यात्मिक, स्प्रिचुलिटी, कुजापाट, प्रॉफेसर, जोतिश, उच्पत प्राप्ति, मान परतिस्था, यश, मान, सम्मान, इन सब सुखों का कारक है और ये सब गुरु देव की करपास से आपक की कुंडली में, केंदर में, शुब भाव का स्वामी हुकरर केंदर में इस्तित है, तो कुछ प्राचारियों के अनुसार, और हम भी उसको देखते हैं, जो हो कुंडलियों का विचलेशन करते हैं, तो एक गुरु कई लाख दोशों को दूर करता है, और अगर एक गुरु आपकी कुंडली के अंदर अच्छा है, शुब इस्तिती में है, तो आदमी अंततर अपनी लाइफ पे, अपनी जिन्दगी में सफलता प्राप्त करता है, और सक्सेस गेंद करता है, तो आज हम आपको जानकारी देंगे, धनू राशी और मकर राशी के बारे में, लेकिन उ धनू राशी है, धनू राशी से यहाँ से जो ट्राजिट हुआ है, अपका गुरू का तिस्रे घर में थर्ड अुस में हुआ है, यानि यहाँ पर थर्ड अुस में जो इनका आपको हुआ तो आपका प्राकर्म, आपका self-confidence आपका बना रहेगा, आपके आत्मेश्वास में ब्रद्धी होगी और आपके छोटे भाई बैनों का आपको ला बैनेफिट आपको सहयोग मिलेगा आपके सह कर्मी जो आपके नौकर चा करें उनका सहयोग आपको मिलेगा आपके प्रीय बंदू मिल जो वाली लोग उनका सहयोग प्राप्त होगा छोटी मोटे यात्राइं आ यहां से उनकी दिरिष्टी पाचवी दिरिष्टी जो पड़ रही है वह है आपके 7th house पर पड़ रही है और वहां से आपके बिरिस्वती नवी अस्थान में है या नेट मेंस आपको दामपत्य शुक की प्राप्ति होगी आपके विवाशादी के संबंद बनेंगे और साथ म जो जातक प्रेम संबंदों में हैं, उनके जो प्रेम संबंद हैं विवाशादी में तब्दिल हो सकते हैं, विवाशादी में बदल सकते हैं, और पती-पत्नी में आपस में तालमेल बना रहेगा, एक दूसरे का सहोग मिलेगा, सुख सहर्द का महल रहेगा, प्रेम की अपको बालगे, और आपको बार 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 उनत्ती का उसर देगा, आपको बार बार उनत्ती का उसर प्राराप्त हो玩गे, देव गुरु ब्रिश्पति की किरपासये चुकि उनकी संपूर्ण दिरिस्टी आपके भाग्य भाव पर पड़ रही है तो आपको भाग्य उनत्ती का अबसर मिलेंगे तो जो है जो अबसर आपको प्राप्त होते हैं उनका भरपूर लाब उठाएं थोड़े थोड़ा परियास करें थोड़ी मेनत करें पुरुशार्थ करें निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी अध्यात मिक्ता का भाव आपके नदर जागेगा पूजा पाड़ धरम करम चैरिटी और स्पिश्चिलिटी में आपका ध्यान जाएगा भगवान की ब्लैसिंग मिलेगी पूजा प्यवदान आ रहे थे वह सब दूर हो जाएंगे और आपके विदेश जाने के योग आपके बन रहे हैं और आपके विदेश जाने का अवसर प्राप्त होगा तो बहुत अच्छे इस्ति है इसका लाब उठाएं थोड़ा प्रियास करें उसके पाद इनके दृष्टी पढ़ती है नवी दृष्टी आपके लाबस्ly पर महाँ से आपके गुरू देव्वि के पंचन अस्थान में बहुत अच्छे इस्तिफिए है लाब की दृष्टी से लाब की दृष्टी से जो इस्तिफिए हाप रहेगी इनकी यानि आप लाब गेन करेंगे अचानक से कहीं से बड़े धन की प्राप्ति या बीच बीच में धन का आगमन आपके पास होता रहेगा source of income आपकी बढ़ेगी आपको लक्ष्मिय की प्राप्ति धन की प्राप्ति और अब तक अगर आपका कहीं पैसा अटक रहा था या कोई परिशानी आपको आ रही थी तो वह आपकी दूर हो जाएगी अटकावा धन भी आपको रुकावा धन भी आपका वापस आएगा और आपको अचानक से कहीं से बड़े धन की प्राप्ति भी हो सकती है और जो आपके बड़े बाई बैन हैं तो उनसे लाप की प्राप्ति या जो आपके मित्र हैं और आपसे उमर में बड़े हैं मेल या फिमेल निस्त्री या पुरुस तो उन से आपको धन लाब की प्रापती होना बिलकूलisini यहाँ पर दिखाई दे रहा है अब जब één को लाब की प्रापती होगी आप लाब गेन करेंगे तरक्की करेंगे उनुति करेंगे अब उसके बाद हम बात कर लेते हैं आपके लेकिन थोड़ा सा आपको थोड़ा कही पर ध्यान भी देना है थोड़ा ध्यान कहां देना है आपको आपको भूमी मकान वहन प्रॉपर्टी का अगर कोई आपको निड़ने लेते हैं कोई करे विकरे करते हैं या कोई नया मकान ख पिश्वास मत करें वरना आपको मापरलाब की बज़ाए नुकसान हो सकता है तो थोड़ा समल कर कारिये करने की जरूवत है शुब मुरत में शुब घड़ी में और सोच समझ कर जाए लिंडने लेकर आप भूमी मकान वहान का लिंदन करें वरना आपको घर में थोड़ा नु रहेगी उसके बाद आपको यहां पर आपको परिवार वालों का लाब सहयोग पूरा मिलेगा आपके परिवार वालों से आपको लाब सहयोग benefit मिलेगा financial तो आपको लाब मिल सकता है आपके धन कोश में वरिद्दी होगी बचानक से धन की पराप्ती होगी जो आपका bank balance है उसमें बड़ोत्री होगी, भवे धन आपको बढ़ेगा, लेकिन कारिये में साहिब में भी थोड़ा सा आपको स्ट्रेगल, थोड़ा सा शंगर्स रहेगा, बहुत ज्यादा नहीं है, फिर भी थोड़ा सा शंगर्स आपको करना पड़ेगा, तो बिल्कुल विचलित मोत होग थोड़े व्यवधान, थोड़ी प्रेशानी आपको उप्ता सकती है, लेकिन यहाँ भाग्या आपको सपोर्ट कर रहा है, और लाब की स्थिती भी आपकी ठीक बनी वी है, और फाइनेंस की स्थिती भी ठीक बनी वी है, तो इसलिए प्रेशानी आएंगी, थोड़ी बहुत तक से चोट फूट एक्सिडेंट या कोई बिमारी कोई इन्फेक्शन साश के बिमारी कोई लंग्स की प्रोब्लम या कोई कोल्ड सावधान रहें सावधानी परते हैं तो ठोड़ा गुरू का उपाए गरें गुरु वार के दिन आप क्या करें इस थोड़ा सा पीली जो गाठिया से उन अमकीन जो आती है उसको आप कभूओं को खिलाएं और गुरु वार को पीपल वर रिक्षवार हल्दी कच्चा दूद पानी मिला कर चड़ाएं और गुरु वार को प्यूर्टी से सुद्ध तासर हैं ओम गंगन पतेने में ओम ब्रंग ब्रस्पते का नियमित जब करें और साथ में आप पक्षियों को और काली चीटियों को जरूर खिलाएं खास तोर से गुरु वार को आप पीली चीज़ों का दान करें तो निश्चेत रूप से आप गुरु का जो दुश प्रभाव उससे बचेंगे आपको उनको असुबत्य प्राप्त होगा और अगर देखें तो यहाँ पर जो धनुराशी वाले इस तेम आई तो यहाँ पर आपकी भील पावर भी बनी रहेगी आपकी भील पावर भी स्टॉंग रहेगी और आपको संतान पक्ष की तरफ से भी आपको लाब मिलेगा क्या संतान आपकी तरक्की करेगी उनक्ति करेगी उनसे कोई खुशकबरी मिलेगी, कोई विवासादी का संबन आपकी संतान का बनेगा नौकरी में तरक्की, पढ़ाई में तरक्की, लकारिय विलसाय बिजनस में तरक्की यानि संतान की तरफ से आपको संतुस्टी प्राप्त होगी, आपको कोई ना कोई आपको खुश कबरी उनकी तरफ से मिलेगी और बहुत मांश्चिक आप को सांती मिलेगी पढ़ाई वाले जातकों के लिए वी जो विद्यार थी वर गया उनके लिए इस्तिती बहुत अच्छी है अब तक अरहां आपको प्रेशानी आ रही थी आपके अड्मिशन लेना चारे थे, कोई कोई कोर्श करना चारे थे उसमें दिक्कतों का सामना आपको करना पटा था भै दिक्कतें दूर हो जाएंगे आप अपने मताबिक अपने अक्राडिंग आड्मिशन ले सकते हैं परवेश ले सकते हैं और कॉंशन्टेट होकर आप पढ़ाई कर पाएंगे जिससे आगा में आपको उसके बहुत अच्छे रेजल्ट पराप्त होंगे प्रेम संबंद वाले जातकों के लिए बहुत अच्छे इस्तिती है प्रेम संबंद उनके जैसा हमने कहवेवाशादी में तब्दिल हो सकते हैं तो कंटेन्यू कीजिए आपके संबंदों पर गाड़त आएगी मजबूती आएगी एक दूसरे का लाब सपोर्ट आपको मिलेगा नौकरी पक्षालों के लिए भी इस्तिती अच्छी है अचानक से नौकरी लगने के योग बनेंगे नौकरी आपकी लग सकती है और नौकरी में तरक्किवनती इंक्रिमेंट ये सारी चीज़े और जो शत्रू है उनसे आपको मुक्ते मिलेगी उनके उपर आपका वर्चस्व बना रहेगा और साथ में जो रिड रोग आपको घेरे हुए है तो अगर आप किसी रोग से गरी सिते हैं और ठीक होने में नहीं आ रहे हैं तो रोग भी आपका ठीक होगा और जो कोई करज भार आपके उपर चड़ा हुआ तो कोई ना कोई साधन ऐसे बनेंगे कि आपका करजा भी कम हो जाएगा और आपका करजा पूरा पूर्ण रूप से उतर भी सकता है तो इस्तित रोग आपके ठीक है और आपका आत्मेश्वास आपका सहीं बना रहेगा आ अगर आप आपने बुद्धी मता का प्रिचे देते वे और अपने साध के बल पर आपको योजना बना कर अगर कोई कारिये करेंगे निस्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी आप तरक्की करेंगे उन्ति करेंगे और अगर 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 देखें यहाँ पर धनुरैश्य वाले जातकों के लिए अगर आपकी कुंड़ी के अंदर गुरू की महादशा अंतरशा चल रही है और वह है आपके फेवर में है आपके अनुकूल है तो आप यह मान के चलिएगा कि नैंटी नैंटी फाई परसेंट तक नब्य की चानवे परसेंट तक आपको इसके रिज बीस-तिस परसेंट मिलेंगे लेकिन चोड धुरुगड़ना से थोड़े बचें किसी बिमारी से बचें और थोड़ा अचानक से कोई आपको मुमी मकान वहान का जो हमने बताया आपको लेते समय हो लेन देन करते समय थोड़ा ध्यान रखें थोड़ी परशानी आ सकती है व आपके लगन बिंगारी में आति वही बहुत वह बहुत वहै आपकी में होती है वह आपके जीवन का पूरा धार है तो इसलिए एक बार अपने कंडली का विश्लेशन भी आप तो आप अनालेस plays कराए तब आप दोनों को गरह गोचर को तो आप टैली करें उसके साथ फिर वहां इस्तती से पता चलेगा कि वाकी के ये देव गुरू ब्रिस्पति आपको किस परकार के शुबाशुब आपको फल देंगे तो एक बार कुंडली का विश्रेशन करा लें हमसे कराना चाहते हैं हमसे करा लीजिए थोड़ी सी कंसल्टेंसी जमा करके फोन पर भी आप हमस से उन्त कंसल्टेंसी ले सकते हैं और उससे आपका मार्क दर्शन भी होगा आप लाबानवित भी होगे और आप तरक्की करेंगे उनत्ती करेंगे सुखी रहें स्वस्त रहें अब आगे बात करते हैं मकर राश्ची वाले जातकों के लिए तो यहां पर जो इस्तती है मकर लाब बैनेफिट्स है होगा आपको मिलेगा उनसे फानेशल लाब मिलेगा आपके धन कोश में रद्धी होगी आपका धन बढ़ेगा अचानक से वड़े धन की प्राप्ति होगी इंकम के सरोथ बनेंगे सोर्स आप इंकम आपकी बढ़ेगी मलक्षमी का आगमन आपका देव गुरु ब्रस्पति की करपा हैं पर आपके उपर दिपन रही है आपकी भील पावर बहुत अस्टायंग रहेगी आपका मात्मिश्वास आपका बिल्कू ठीक रहेगा किसी भी कारिये को आप पॉट ठीक धंग से कर पाएंगे लेकिन समय समय पर थोड़ी सी नकारात पक विचार, फोड़ी negativity, irritation, frustration, confusion, अंजाना डर, अंजाना भय या छोटे भाई बहन या जो नौकर चाकर है उनसे थोड़ा सा नुकसान, छोटी मोटी आत्रा है उनसे नुकसान, मिलने जुलने वाल वोगे उनसे नुकसान, ये थोड़ी सी चीजें घटित हो सकती हैं लेकिन से उपाय आपको बताएंगे, थोड़ा शर्दा विश्वास से करेंगे, तो ये इस्तती भी आपके अनुकुल हो जाएगी, उसके बाद हम बात करते हैं, आपके फूर ताउस की बहुत अच्छी इस्तिती है, तो यहाँ पर आपको धलाब मिलेगा, और प्रपर्टिक अला पारें आप, या किसी संपत्ती को लेके कोई वादी वाद चल रहा है, तो वह आपका सौल हो जाएगा, वह परिशानिया आपकी दूर होगी, आपको नए घर की, मकान की, आपको चल अचल संपत्ती की आपको प्राप्ती होगी, और आपको किसी वहान की प्राप्ती भी हो स अगर उनका स्वास्तिय अब तक खराब चल रहा था तो अब उनके स्वास्ते में सुधार हो जाएगा और आपको उनका आशिरवात कौन रूप से प्राप्त होगा घर में शुक्षानती का महल रहेगा बहुत अच्छी स्थिति है अच्छानक से आपको भूमी मकान वहन प्र तरक्की करेंगी उनक्ती करेंगी विवाशादी का संबन उनका बन सकता है पढ़ाई में तरक्की नौकरी लगना नौकरी में तरक्की कारिये विवसाय बिजनेस में तरक्की उनक्ती यानि उनका दिस्वास्ते खराब चल रहा है आपकी संतान का उसमें भी सुधार हो अगर आप नौकरी को लेकर परियास रहते हैं, आप तक सफलता नहीं मिल रही है, तो आप निश्चित रूप से आपको सफलता भी लेगी, आप फोड़ा परियास कीजिए, फोड़ी मेहनत कीजिए, फोड़ा एफर्ट्स कीजिए, तो आपको नौकरी लगने के योग यहाँ पर बन रहे हैं, और नौकरी अगर कर रहे हैं, तो उसमें तरकी उन्यत्ती होगी, शत्रों से मुक्ति मिलेगी, उनके ओपर आपका वर्चस्व बनेगा, आपको शत्रों का दमन होगा, कोई रेड़ और रोग है, उससे भी मुक्ति मिलेगी, कोई करजवार चड़ा हुआ ह या कोई आप मतरोग से पिडित हैं, किसी बीमारी से पिडित हैं, तो वहाँ से भी आपको मुक्ति मिलेगी, शत्रों के ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं, आपके दमपत्ते जीवन की, तो यहाँ थोड़ी सी शत्रों की गड़ बढ़ाई हुई है, क्योंकि यहाँ स जीवन में थोड़ी प्रावलम, थोड़ी कड़वाट, थोड़े मद्वेद, आपके लड़ाई जगड़े हो सकते हैं, अचानक से, और यह लड़ाई जगड़े जो हैं आपके, यह आपके घर से बाहर निकल कर कोट के चारी तक भी पहुँच सकते हैं, और आपके अड़ो ही थे हैं, तो आपका डिवोर्स तक हो सकता है, कोट तक आपका केस जा सकता है, और जो लोग बिजनसमेन हैं, पती-पती में आपस में मन मुटाओ की इस्तिती पैदा होगी, और्ग्यूमेंट होएंगे, लड़ाई जगड़े पड़ेंगे, यह संभावना आप पर दिखा खास तोर से पार्टनर्शिप में, तो नहीं तो आपको लाब की बज़ाए नुकसान होने की संभावना रहेगी, तो यहां थोड़े सतर करें, और देव गुरु ब्रिस्पति के थोड़े से उपाय करें, इसके उपाय हैं, अगर आप थोड़े शर्दा विश्वास से निय जुए का, या ब्लेक मार्केटिंग के थो उनका पैसा आता है, या टेक्स बचाते हैं, तो कहीं से आपको बड़े धनकी पराप्ति आपको मिल सकती है, और अगर कोई आप अन्वेशक हैं, कोई अनुसंदान करता हैं, कोई रिसर्च कर रहे हैं, या तो जा तांत्रिक हैं, तो कि मंतरों के उपर आपको शोद कर रहे हैं, या जोतिसी से संबन्दित आपको शोद कर रहे हैं, या आप वैज्यानिक हैं, किसी अनुसंदान कारिये में लेगे हैं, तो यहाँ पर आपको सक्सेस मिलने कही हो गया, आपको सफलता मिलेगी, तो आपको सक्सेस बराप्त ह बाग्य उनत्ती में समय समय पर थोड़ी सी बाधा हैं आएंगी थोड़ा संगर्सों का सामना करना पड़ेगा समय समय अगर आप कोई कारिये करना चाते हैं या आप कर रहे हैं तो उसमे समय समय पर थोड़ी सी बाधा है थोड़ी टेंशन आपको यहां create हो सकती है और अगर इदेशों से संबंदित कोई कारिये है आप इदेश जाना चाते हैं तो वहां भी थोड़ी दिक्कते रुकाउटों का सामना करना पड़ेगा पूजा पाठ थोड़ा धरम करम से आपका ध्यान अटेगा ये भगवान की तरफ से थोड़ा ध्यान अटेगा आपका तो लेकिन आप नियम से अपने जो भगवान की आप उजा पाठ करते हैं नित्ते करते रहिए और अपना प्रुशार्थ मेहनत की जिए क्योंकि यह समय ज्यादा लंबे समय तक नहीं रहेगा और यह प्राबलम भी बहुत बड़ी प्राबलम नहीं है फोड़ा सा उपाय हम आपको बत दिशाय में आप तरक्की करेंगे उनक्ति करेंगे जो बिजनसमेन हैं उनको सकसे मिलेगा उन्चाइयों की सीड़ी पर चड़ेंगे आपको अपने बिजनस में स्टैबिलेटी मिलेगी अब तक अगर कोई को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था वह दिक्कतें आपके दूर हो जाएंगी उसका विस्तार करेंगे आप उसमें ब्रिद्धी करेंगे या कोई इसमें चेंजेज कर सकते हैं कोई बदलाव ला सकते हैं या कोई नया कोई कारिये दिशाय बिजनस करना है तो वह भी आप कर सकते हैं या नौकरी पेशे वालों के लिए अच्छी इस् बड़े धन की प्राप्ति जैसे कि हमने पहले बताया आपके लाब तज इंकम के सुरोत आपके बनेंगे सोर्स आप इंकम आपका बढ़ेगा जहां से आप लाब गेन करते हैं इस्तथिया आपके अनुपूले फेवर में हैं आपके पास भाद धन कागम आता रहेगा जिससे आपका कारिया सुचार रूप से चलता रहे और साथ में ट्रैवलिंग के थुरू तो यातरादी के थुरू भी अगर कोई कारिया बगरा करते हैं तो एक देश से दूसरे देश जाते हैं या अपने ही देश में एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं कोई नौकरी इससे रेलेटेड करते हैं या कोई बिजनेस भी अपार करते हैं तो नए संपर्क बनेंगे नए कांटेक्ट बनेंगे आपका रुकावधन वापस आएगा और करें मेहनत करें और थोड़ा गुरु देव का उपाय करें और अगर अगर देखें अगर आपकी कुंडली के अंदर देव गुरु ब्रिस्पती की स्थिति मजबूत है और उनकी महादशाया अंतरदशा आपके फिवर में आपके पक्ष में चल रही है तो आप देखेगा कि नबे परसंट तक आपको इसके रिजल्ट पॉजिटिव में आएंगे, आप तरक्की करेंगे, उनत्ती करेंगे, और अगर वह दशान तरदशा आपके अनुकूल नहीं है, गुरू की स्थती आपके फिवर में नहीं है, आपकी जर्म कुंडली में, तो यह है आपको दस बिस में आपकी जर्म कुंडली का है, मैंने इंपोर्टनाइस उसकी है, वह आपका बिलकूँ आधार बूते हैं, जिसको बेस बोलते हैं, यह मकान का आधार उसकी नहीं हूँ, तो जब दोनों को टैली करते हैं, तब तो शत परती सत इसके रिजल्ट आपको देखने को मिलते है तो इसलिए एक बार अपनी कुंडली का विशलेशन करा लें, हमसे कराना चाहते हैं, हमसे करा लीजिए, बहुत थोड़ी सी कंसल्टेंसी में आप अपना मार्क दरशन पराप्त कर सकते हैं, जिससे आपको लाब भी पराप्त होंगे, और छोटे छोटे उपाय करने से, तो मंत्रों का जाप करें, ओम गंग गंपते नमें और ओम ब्रंग बरस्पते नमें, एक्सवाट एक्सवाट बार करने में मातर तीन मिनट लगेगा, नियमित कीजिए, और गुरुवार के दिन, आप पीपल विश्पर जाएं, सुबह के टाइम आप ग्यारा बज़े से पहले देवे, तीन परदक्षना करें, और जहां मिट्टी गिली होती, उसका तिलग करके वापस आएं, गुरुवार को शेव नहीं करें, ओईल नहीं लगाएं, और कपड़े वाश नहीं करें, प्यॉर्टी से रहें, नौन वैज नहीं खायां, शुद्धता से रहें, और गुर ले मोदक या बेसन से बना परशाद, तो वह आप सभी को वित्रित करें, तो आर उसको सोयम भी खायें, और साथ में आप कवों को गुरुवार को जरूर खिलाएं, पक्षियों को जरूर खिलाएं, थोड़े पीले चावल, थोड़े चने की दार डाल के बायल कर लें, उसम प्राप्त होगा, आप तरक्की करेंगे, उनत्ती करेंगे, सुखी रहें, सुस्त रहें, हस्ते रहें, मुस्कराते रहें, जैशीरी राम, जैशीरी अनुमार